हेलो एवरीवन, ये सेकंड वीडियो है अर्जुन बैच का, जो फ्री मेंटरशिप प्रोग्राम है, जो कि 8 मार्च से आपको टारगेट दिए जाएंगे। टेलीग्राम Anuj Chaturvedi UPPSC और बाकी यहाँ पर क्लासेस आया करेंगी डेली। बात करता हूँ, तो मैंने पहले वीडियो में आपको किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज है, क्यों पेपर टफ था, क्या की टेकअवेज थे, 11 फरवरी वाले पेपर से जो पेपर लीक हो गया था RO ARO का, तो वो सब मैंने आपको पहले वीडियो में समझाया हुआ था। अगर आप नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के वो पहला वीडियो देख लीजिएगा। ये जो दूसरा वीडियो है, यहाँ पर मैं बुक लिस्ट बताऊंगा। बुक लिस्ट के थ्रू आपको अपने हिसाब से देख लेना है कि आपके पास कौन सा सोर्स है या नहीं है, या आप फर्दर क्या लेने वाले हो। जो भी आपको लेना है, सोचना है, वो आप सोच लीजिए, डिसाइड कर लीजिए। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप ये मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन करने वाले हैं, मतलब आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे, तो आपको ध्यान रखना है कि आपके जो सोर्सेज हैं, जो मटेरियल है जिससे आप पढ़ाई करने वाले हो, वो अगले ढाई तीन महीने तक जब तक आपका एग्जाम नहीं होता है, जब भी आपका एग्जाम होता है, तब तक उसको फिक्स रखिएगा। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करना चलता है, बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अगर पॉलिटी पढ़ रहे हैं या एनवायरनमेंट पढ़ रहे हैं या अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, तो आपने एक ही सब्जेक्ट की तीन तीन चार चार पाँच पाँच सोर्सेज को फॉलो किया हुआ है, चार चार पाँच पाँच किताबों को आपने पढ़ा हुआ है। आप यूट्यूब वीडियो भी देख रहे हैं, आप कोई एक मार्केट से बुक भी लाए हैं, एक आपने अपने फ्रेंड से भी ले ली है, दो आपके पास पहले से थी। ये चीज़ नहीं करना है, क्योंकि जितने ज़्यादा आप सोर्सेज बढ़ाओगे उतना ज़्यादा आपको कंफ्यूजन होगा, और अगर आपने उसको उतना रिवाइज नहीं किया तो कहीं ना कहीं फिर आपने जो पढ़ रखा है ना वो भी आप गलत करने लगोगे। इसलिए मटीरियल को कम से कम रखना है, लेकिन एक ही चीज़ को बार बार पढ़ना है। इतना ज़्यादा पढ़ना है कि एक एक चीज़ आपके दिमाग में एकदम फिट हो, कॉन्सेप्ट है तो आपको समझ में आए, अगर फैक्ट्स हैं तो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपको याद रहें। तो ये तो पहली चीज़ है। तो ये बुक लिस्ट के रिगार्डिंग बहुत ही बेसिक गलती है जो कैंडिडेट्स करते हैं, उनको ये एक मन में एक अट्रैक्शन आता रहता है किताबों को रिगार्डिंग कि नहीं नहीं ये किताब ले लेते हैं, ये काफ़ी अच्छी लग रही है, इसमें काफ़ी चीज़ें मोर और लेस सेम होंगी। क्विट इंडिया मूवमेंट में हो सकता है किसी में 10 फैक्ट दिए हों, किसी में 6 फैक्ट दिए हों, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी में 10 दिए होंगे, किसी में 2 ही दिए होंगे। तो जो 2 3 4 फैक्ट है उनके चक्कर में पूरी एक बुक नई ले लेना, देन उसको पहले पेज से लेकर के 400 पेज तक पढ़ना, वो एक कहीं ना कहीं सही तरीका नहीं है। तो ये आपको समझना है। सोर्सेज क्या होंगे उनको बता देता हूँ। सबसे पहले जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है इनको आप अरेंज कर लीजिए। RO ARO का एग्जाम अगर आपको देना है तो प्रीवियस ईयर पेपर RO के अरेंज कर लीजिए। आपके पास अगर नहीं है तो, अगर आपके पास है तो कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान रखना है आपको, ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है ये आपके जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक आपका साथ निभाने वाले हैं। बार बार मैं आपको कोट करता रहूंगा, बताता रहूंगा, शेयर करता रहूंगा कि आपको पीवाईक्यू करना है, रिवाइज करना है, उससे चीज़ों को पिक करना है, तो वो आपके ध्यान में होना चाहिए। आप उसको अंडर एस्टिमेट नहीं करेंगे। काफ़ी कैंडिडेट्स ने ये गलती की थी, पहले उन्होंने पीवाईक्यू पर ध्यान नहीं दिया था, बाद में फिर वो पूछते थे कि कौन सा सोर्स बेस्ट होना चाहिए। मैं आपको कुछ सोर्सेज दिखा भी दूंगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि पीवाईक्यू आपके पास नंबर वन होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है, घटना चक्र कंपलसरी है। अगर आप RO ARO का री एग्जाम देने जा रहे हो, अगर आपने नहीं किया हुआ है घटना चक्र, कोई और किसी सोर्सेज से, नोट से, या you know आप यूपीएससी के थे, आपने उसके थ्रू पहले किया हुआ है, फिर भी I would recommend कि आप घटना चक्र को जरूर कर लो। डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, तो जब डायरेक्ट चीज़ें आ रही हैं, अगर 140 क्वेश्चन में से सपोज अगर 30 क्वेश्चन डायरेक्ट आ रहे हैं, 40 क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट आपके सामने आ रहे हैं, या 50 क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसी से हैं, उन्हीं सोर्सेज से हैं, घटना चक्र की किताबों से हैं, तो कहीं ना कहीं आपको वो पढ़ लेना चाहिए, उससे आपका समय बहुत बचेगा। अगर आप कहीं और किसी जगह से वो सेम चीज़ पढ़ोगे ना, चाहे आप कोई कोचिंग के नोट से पढ़ो, चाहे आप किसी का पेड बैच लो, कुछ भी करो, एनीथिंग, तो वो आपको उतना रिटर्न कम समय में नहीं देगा जितना आपको घटना चक्र की किताबें दे देंगी। और ये बात हजारों टॉपर आपको बता चुके हैं, जितने भी लोगों ने बार बार प्रीलिम्स निकाला है उन्होंने ये चीज़ आपको बताई है। ये गुरु मंत्र है, अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आपको हेल्प मिलेगी। जिन लोगों ने ऑलरेडी किया हुआ है वो इस चीज़ को जानते हैं, जिन्होंने नहीं किया है वो थोड़ा सा सोच विचार कर लें एंड then उसके बाद में एक डिसीजन लें। तो घटना चक्र तो आपको करना ही करना है, उसमें कोई इफ बट नहीं होना चाहिए कि मैं इतना पढ़ूँ उतना पढ़ूँ। वो जो मोटा वाला कंपाइलेशन आता है ना जिसमें इन डेप्थ चीज़ों को दिया होता है, वो आपको हर सब्जेक्ट का पढ़ना है, हर सब्जेक्ट का पढ़ना है। आपके पास सफिशिएंट टाइम है तो उसको पढ़िए। थोड़ा बहुत जैसे इकोनॉमी वगैरह का है उसमें फिल्टर थोड़ा ज़्यादा करना पड़ता है, लाइन बाय लाइन आपको नहीं पढ़ना है। लेकिन जैसे हिस्ट्री हो गई, ज्योग्राफी हो गई, पॉलिटी हो गई, इन्वायरमेंट हो गई, साइंस हो गई, ये सब ऐसे हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनमें आप मतलब if but बिल्कुल नहीं आपका चलेगा। तो आपका पीवाईक्यू हो गया, घटना चक्र हो गया, इसके साथ में ल्यूसेंट आपको पढ़नी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है वो, उसको आप एक बेसिक मटेरियल की तरह पढ़िए। यानी कि जो भी चीज़ें आपको पढ़नी है, जो इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कि ये आती है, एक बार ल्यूसेंट में देख लीजिए क्या वो दी है। ल्यूसेंट में काफ़ी ईजी लैंग्वेज में उन्होंने सामने सामने टेबल टेबुलर फॉर्म में या फैक्ट्स की फॉर्म में आपको दिया हुआ है। तो उसको ऐसे नहीं पढ़ना है कि आपने पहले पेज से शुरू किया और आप उसको चालीस पेज तक पढ़ रहे हैं या साठ पेज तक पढ़ रहे हैं, आपको कुछ याद नहीं होगा, कुछ समझ में नहीं आएगा। उसको स्पॉट फिक्स करके पढ़िए। सपोज आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशंस पढ़ने हैं या आपको कोई रिसर्च इंस्टीट्यूट से वो पढ़ने हैं, आपने डायरेक्ट उठाया देख लिया। आपको आर्टिकल दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन तक देखना है, या आपको अगर फाइनेंस कमीशन के बारे में पढ़ना है, आपने ल्यूसेंट उठाई देख लिया कि अच्छा ठीक है चलो इसमें देख लेते हैं कि फाइनेंस कमीशन के बारे में क्या चीज़ें दी गई हैं, प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट के बारे में कौन कौन से फैक्ट्स दिए गए हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स कौन कौन से ल्यूसेंट में दिए गए हैं उनको एक बार देख लेते हैं। तो इस तरह से जो टॉपिक है ना, टॉपिक को पिक करिए एंड उसको सोर्स से पढ़ लीजिए। अगर आप सोर्स के पीछे भागेंगे तो सोर्स तो बहुत मोटा है, बहुत लेंदी है और उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होंगी जो आपके एग्जाम में नहीं आएंगी। क्या सारी चीज़ें आएंगी? नहीं आएंगी। तो इसलिए आपको जो टॉपिक है, जो सोर्स, जो आपकी मेन चीज़ है, जो क्वेश्चन जिससे पूछा जाता है, उसको आपको पकड़ना है एंड then उसके बाद आपको सोर्स पे जाना है। तो ये आपको करना है। ल्यूसेंट में जैसे कुछ कुछ सेक्शन ऐसे हैं जो काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, जैसे हिस्ट्री का सेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है, तो उसमें क्या है कि आप अगर लाइन बाई लाइन भी पढ़ोगे ना तो आपको नुकसान नहीं होगा, फायदा मिलेगा, क्योंकि हिस्ट्री में इन डेप्थ पूछता है। इसी तरीके से जैसे आप ज्योग्राफी की बात करोगे तो उसमें अगर वर्ल्ड ज्योग्राफी की कुछ आगे की जो चीज़ें हैं कि उसमें पूरा सोलर सिस्टम के बारे में बताया गया है आपको, हर एक प्लेनेट के बारे में बहुत सारे फैक्ट्स दिए गए हैं, वो सब इतना काम का नहीं है। लेकिन उसके अलावा जैसे ही लेक्स के बारे में आता है, रिवर्स के बारे में आता है, जो आपकी कंट्रीज़ हैं उनके बारे में चीज़ें आती हैं, तो वो सारी चीज़ें, मिनरल्स के बारे में चीज़ें आती हैं, वो सबसे डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ल्यूसेंट की, तो इन सबको आपको देखना चाहिए। तो इसमें ये नहीं होना चाहिए कि अरे ये करें ना करें, हमने घटना चक्र किया हुआ है, ल्यूसेंट करें ना करें। देखिए मेहनत आपको अब यहाँ से करनी पड़ेगी। ये जो री एग्जाम है ना, इसका सबसे बड़ा एक जो आपको आपके लिए एक जो टास्क है वो यही है कि अभी तक आप क्या था कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ घटना चक्र पर आश्रित थे कि ठीक है हमने घटना चक्र कर लिया, घटना करंट अफेयर्स कर लिया, पीवाईक्यू कर लिया, हमारा हो जाएगा। अब नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि अब वो थोड़ा सा इनडेप्थ पूछ रहे हैं आपसे, जिसकी जो आप बात करते हैं ना कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस, वो अब वो पूछ रहे हैं एंड वो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं घटना चक्र ल्यूसेंट में डायरेक्ट नहीं मिलती हैं। तो ये पढ़ना नहीं है, नहीं ऐसा नहीं होता है, आपको ये सोर्सेस पढ़ने हैं लेकिन इसके साथ में एड ऑन करनी है कुछ कुछ चीज़ें, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसलिए घटना चक्र ल्यूसेंट को लेकर के दूसरे ही वीडियो में आज आपको बताया जा रहा है, इसको अंडर एस्टिमेट ना करिएगा, ना ही किसी चीज़ को लेकर के कंफ्यूज होइएगा।
तीसरी चीज़ आती है कि स्टैंडर्ड सोर्सेज। अब आपको हर सब्जेक्ट का एक स्टैंडर्ड सोर्स, सिर्फ एक की बात मैं कर रहा हूँ, वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसको रखना पड़ेगा। अगर आपके पास नहीं हो तो आप जल्द से जल्द ले लीजिएगा सोच विचार करने के बाद, लेकिन आपके पास होना चाहिए। जिस जिस सब्जेक्ट का वेटेज ज़्यादा है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको कुछ जो सोर्सेज हैं जो सजेस्ट किए जा सकते हैं उनको मैं बता देता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग उनको देख लेना और फिर एक पिक कर लेना, फिर आपको वही पढ़ना रहेगा। तो जब भी मैं आपको टारगेट दिया करूँगा तो जो चीज़ आपको घटना चक्र में डायरेक्ट मिल रही है आप घटना चक्र से पढ़िए, लूसेंट पर मिल रही है लूसेंट से पढ़िए, ये तो आपको करना ही करना है। जो चीज़ें आपको घटना चक्र लूसेंट में नहीं मिल रही हैं वो आपको अपने स्टैंडर्ड सोर्सेज से पढ़नी रहेंगी। तो ये पहले की ही चीज़ है, पहली सी दूसरी सीढ़ियाँ हैं, तो ये अगर आप ढंग से नहीं चढ़ते हो तो फिर आप ऊपर नहीं पहुँच सकते, इसलिए इन चीज़ का आप ध्यान रखना। ज्योग्राफी की अगर बात की जाए तो अगर आपको हिंदी मीडियम में चाहिए तो आप जो परीक्षा वाणी की किताब आती है आप उनसे कर सकते हैं, उसमें कॉन्सेप्ट्स भी हैं, फैक्ट्स भी हैं, आपको ईजी रहेगा। या फिर आप दृष्टि क्विक बुक से भी कर सकते हैं। इंग्लिश में अगर आपको चाहिए तो आप बड़वाल से कर लो, अगर आपके पास बड़वाल है तो बड़वाल से कर लो। कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि कोई एक सोर्स चाहिए। आप इंग्लिश में और हिंदी में अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपके पास कोई सोर्स है या नहीं है, या कौन सा आपको कंफर्टेबल है। बुक स्टोर पर जाकर के आप एक दो बार तीन बार आराम से पाँच दस मिनट लेकर के पढ़ के देख लो। हिंदी में अगर आपको चाहिए तो परीक्षा वाणी अच्छी खासी है, कोई दिक्कत नहीं होगी। और इसके साथ में ज्योग्राफी में एटलस जरूर एक इंतजाम कर लेना, क्योंकि एटलस के डायरेक्ट आपको दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो लोकेशन वाइज थे ज्योग्राफी के अंदर, वो हमेशा आएंगे, यूपी पीसीएस में भी आएंगे, RO ARO में भी आएंगे। तो बेटर होगा कि आप एटलस को अभी से तैयार करते चलें। ज्योग्राफी को अगर आप बिना एटलस के पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं वो रट्टा हो जाएगा, और रट्टा एक लिमिट के बाद आप नहीं लगा सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ेगी और आपका आउटपुट उतना नहीं आएगा। इसलिए पहले ही आपको इसी वीडियो में दूसरी वीडियो में सजेस्ट कर दे रहा हूँ, एक एटलस की व्यवस्था कर लीजिएगा। एटलस कैसे उसको उसमें से मैक्सिमम आउटपुट निकालते हैं, क्या पढ़ने का सही तरीका होता है, वर्ल्ड ज्योग्राफी इंडियन ज्योग्राफी के केस में मैं आपको एटलस का एक वीडियो अलग से बना करके समझा दूंगा, वो वीडियो देख लेंगे, एटलस के थ्रू फिर चीज़ों को करते रहेंगे, ज्योग्राफी में आपको दिक्कत नहीं होगी। और ये एक ऐसी कील है जो आप RO ARO के एग्जाम में ठोकोगे तो आपको उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसलिए ज्योग्राफी को आपको बहुत अच्छा करना पड़ेगा, ढंग से पढ़ना पड़ेगा, और जो टारगेट्स आएंगे उसमें भी ज्योग्राफी पहले रहेगा। तो ये ज्योग्राफी का मैंने आपको क्लियर कर दिया है। अब इसमें इंग्लिश या हिंदी किसी भी मीडियम के आप हो, इतना फर्क नहीं पड़ता है, आपको सोर्स में अब कोई डाउट नहीं होगा। बात आती है मॉडर्न हिस्ट्री की। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आप चाहें तो परीक्षा वाणी से कर सकते हैं, हिंदी में अगर आपको करना है। अगर आपके पास स्पेक्ट्रम है तो आप स्पेक्ट्रम से कर लीजिए, इंग्लिश वाले भी स्पेक्ट्रम से कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। मेन पॉइंट बस यही है कि जो भी सोर्स आप पकड़ें बस उस पर स्टिक करें, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री काफ़ी लेंदी है, बहुत सारी चीज़ें उसमें हैं। तो जो सोर्स आपके पास है उसमें आप देख लीजिए कि आप वो चीज़ें ठीक ठाक इंक्लूड करता हो। बाकी अच्छा बुरा बहुत ज़्यादा नहीं होता है, जो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, जो कमीशन जिन टॉपिक्स पर फोकस करता है वो आपको पढ़ लेने हैं, चाहे वो आप किसी कोचिंग के नोट से कर लें या फिर आप स्पेक्ट्रम से कर लें। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है मॉडर्न हिस्ट्री के केस में। इसके बाद बात आती है यूपी स्पेशल की। यूपी स्पेशल आप तथ्यसार से कर सकते हो, जो घटना चक्र की तथ्यसार आती है उससे कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। इसके अलावा अगर आपके पास राकेश सरस्वत हो या ध्येय आईएएस की किताब हो, कोई भी आपके पास सोर्स हो, आप उससे कर सकते हो। परीक्षा वाणी मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा यूपी स्पेशल के लिए, क्योंकि उसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ही नहीं। कुछ चीज़ें बहुत अच्छी दी हैं लेकिन कुछ चीज़ें हैं ही नहीं। तो जब चीज़ें हैं ही नहीं और वो आ गया तो फिर आप डायरेक्ट डायरेक्ट वो क्वेश्चन छोड़ दोगे।
तो बेटर होगा कि आप एक बार तथ्यसार ले लो या कोई और सोर्स अगर आपके पास है जो कॉम्प्रीहेंसिव हो, थोड़ा सा कॉम्प्रीहेंसिव होना चाहिए, क्योंकि लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं यूपी स्पेशल के क्वेश्चन, तो वो एटलीस्ट गलत नहीं होने चाहिए। स्पेशली यूपी के केस में क्या होता है कि जो हिस्ट्री है यूपी की, चाहे वो एंशिएंट हिस्ट्री हो, मिडिवल हिस्ट्री हो या मॉडर्न हिस्ट्री हो, वो पूछी जाती है। उसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है और जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपसे पूछा जाता है, जो प्रशासनिक विभाजन होता है, तो उसमें आपको थोड़ा सा इनडेप्थ चीज़ें पता होनी चाहिए। जैसे फाइनेंस कमीशन वगैरह है जैसे यहाँ पे, या जो भी गवर्नर वगैरह है तो उनकी जो पावर है, या जो विधानसभा विधान परिषद है तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, मेयर का इलेक्शन कैसे होता है, या ग्राम सभा क्या है, ग्राम सभा के एक दो तीन फैक्ट, तो ये सब जो बेसिक चीज़ें हैं ना, ये आपको ऐसे एकदम से वन लाइनर वाली किताबें नहीं मिलेंगी। तो उसके लिए आपका अगर कोई सोर्स कॉम्प्रिहेंसिव होगा तो आपको मिल जाएंगी। ये चीज़ें आपको तथ्यसार में भी मिलती हैं और जो बाकी कॉम्प्रिहेंसिव सोर्सेज हैं उसमें भी आपको मिलती हैं। इसके बाद आपको ध्यान रखना है पॉलिटी। पॉलिटी में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको हिंदी में चाहिए तो आप वाणी की ले सकते हो, इंग्लिश में अगर आप करना है तो फिर आप लक्ष्मीकांत वगैरह से कर लो, हिंदी में भी लक्ष्मीकांत से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब वो बहुत बल्कि किताब है, काफ़ी मोटी है, तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो जो टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, जैसे महान्यायवादी का टॉपिक अगर इंपॉर्टेंट है अटॉर्नी जनरल का, या फिर controller and auditor general of India यानी कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अगर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो वो टॉपिक आप गए और आपने लक्ष्मीकांत में वो टॉपिक पढ़ लिया। आपने देखा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से रिलेटेड या फिर जो शेड्यूल्स होते हैं उनसे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपने लक्ष्मीकांत खोली और डायरेक्ट वो शेड्यूल खोले और देख लिए कि अच्छा ठीक है, पहले में क्या है, चौथे में क्या है, छठे में क्या है। जैसे इस बार क्वेश्चन जो आया था वो छठे वाले शेड्यूल के ऊपर आया था, तो आप डायरेक्टली गए, आपने देख लिया। जैसे आर्टिकल्स हैं तो आर्टिकल्स के ऊपर क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 98, आर्टिकल 143, ये सब पूछा गया था इस बार, तो आप गए और आपने डायरेक्ट देख लिया कि अच्छा ठीक है, जो मेन मेन आर्टिकल्स हैं उनमें क्या है। ये होता है किताब को पढ़ने का तरीका। जो जिस भी ऑथर ने किताब लिखी हुई है उसने समझाने के पर्पज से लिखी होती है, उसका सिर्फ एक यही सोर्स नहीं था कि ठीक है किसी एक पर्टिकुलर इंसान को समझ में आ जाए, उसने तो सभी के लिए लिखी है ना, क्योंकि वो आपको नहीं देख पा रहा है कि आपको कितना आता है कितना नहीं आता है, तो उसमें बहुत सी चीज़ें समझाने के लिए होती हैं, इसलिए, इसलिए बुक बहुत बल्कि होती है। तो आपको उसको बहुत ही स्मार्टली पढ़ना होता है, पढ़ने का तरीका मालूम होना चाहिए। पढ़ने का तरीका नहीं मालूम है तो फिर आप एक ही छः सौ पन्ने की सात सौ पन्ने की किताब को खत्म करने में आपको समय लग जाएगा और आपका पेपर आ जाएगा। तो इसलिए बात आपको समझनी है, लेकिन सोर्स होना चाहिए। आप कुछ अगर इंपॉर्टेंट आपके सोर्सेज हैं, जैसे अगर पार्लियामेंट है या पार्लियामेंट का सचिवालय है, तो उसमें अगर आपको मेन मेन चीज़ें समझनी है, पढ़नी है, तो वो आपको ऐसे घटनाचक्र ल्यूसेंट में नहीं मिलेंगी। तो इसलिए एक सोर्स आपके पास होना चाहिए, उसकी व्यवस्था आपको करनी है। इसके बाद बात की जाए रीजनिंग की। रीजनिंग सिर्फ और सिर्फ पीवाईक्यू, यूपी पीसीएस का जो सी सेट वाला सेक्शन होता है उसके पीवाईक्यू लगा लीजिएगा, और RO ARO के अभी तक के जो भी प्री और मेंस के एग्जाम हुए हैं मेन मेन कम से कम दस साल के, उनको आप अगर लगा लेंगे तो जितने भी क्वेश्चन पीवाईक्यू में आए हुए हैं उतने से ही आपका काम बन जाएगा, उसके बाहर से आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद अगर बात की जाए इकॉनमी की, इकॉनमी के लिए आप हिंदी में अगर आपको करना है तो आप वाणी से कर सकते हैं या दृष्टि क्विक बुक से भी आप कर सकते हैं। इंग्लिश में अपने हिसाब से सोर्स देख सकते हैं कि आपके पास क्या है। कम से कम घटना चक्र और ल्यूसेंट तो करिएगा ही करिएगा। सबसे पहले आपको ल्यूसेंट देख लेनी है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो स्टैटिक से आते हैं, बहुत बेसिक, जैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो कर्व होते हैं, या पॉवर्टी का टॉपिक है, इन्फ्लेशन का टॉपिक है, अनएम्प्लॉयमेंट का टॉपिक है, कुछ कुछ आपके जो क्रोनोलॉजी वाले जो क्वेश्चंस आते हैं कि जो बैंक्स का नेशनलाइजेशन है वो कब हुआ था और ये सारी चीज़ें। तो ये सब जो चीज़ें होती है ना कि नाबार्ड कब बना था, एग्जिम बैंक कब बनी थी, नेशनल हाउसिंग बैंक कब बनी थी, या फिर जो मेन मेन पुरानी पुरानी स्कीम है उन्नीस सौ नब्बे के बाद की और दो हज़ार दस से पहले की, तो वो सब आपको स्टैटिक में ल्यूसेंट में दिख जाती है, तो वहाँ से कर सकते हो। घटना चक्र से समझ में आए तो वहाँ से कर सकते हो। ये बेयर मिनिमम है।
इसके अलावा जो कुछ कुछ इकोनॉमी की चीज़ें होती हैं उसके लिए आपको या तो दृष्टि पढ़नी पड़ेगी या फिर वाणी पढ़नी पड़ेगी या फिर इंग्लिश में जैसे एक पतली सी संजीव वर्मा की किताब आती है या फिर श्री राम आई के नोट्स भी आते हैं, तो इन सबसे भी आप पढ़ सकते हो। कोई कोई लोग जो प्रतियोगिता दर्पण का एक अतिरिक्त अंक आता है हिंदी में वो भी करते हैं, इंग्लिश में भी शायद आता हो, मुझे इतना पता नहीं है उसका, हिंदी वाला तो मैंने देख रखा है, पढ़ा भी है पहले तो पता है वो एक बार कि वो ठीक है, तो वो भी सही होता है। तो आप अपने हिसाब से देख लो, जो जिस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, चीज़ें आ रही हैं, वो सामने भी हैं, तो वो अगर आपने कहीं और से कर लिया या किसी कोचिंग के नोट से कर लिया तो भी वो इक्वली बेनिफिट करता है। इसके बाद बात आती है एग्रीकल्चर की। एग्रीकल्चर के लिए छः क्वेश्चन आ रहे हैं, दो तीन क्वेश्चन उसमें से कई बार टफ भी होते हैं, इस बार भी दो क्वेश्चन टफ थे, चार क्वेश्चन ईजी थे। मेंस में RO ARO में और ज़्यादा वेटेज बढ़ जाता है एग्रीकल्चर का। क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि पता ही नहीं लगता है कहाँ से क्या पूछा गया है। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि एग्रीकल्चर के लिए जो परीक्षा वाणी की किताब आती है आप उसको ले लीजिए, अभी आपके पास समय है। अगर आप सौ डेढ़ सौ रुपये लगा करके वो किताब ले लेंगे तो एक तो आप प्रीलिम्स के लिए भी उसको पढ़ पाएंगे, कोई आपको ये नहीं होगा कि अरे री एग्जाम होगा तो हम उस उसमें देखो एक डर क्यों लगता है, डर तब लगता है जब आपकी तैयारी बिल्कुल नहीं होती है किसी चीज़ के रिगार्डिंग, किसी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो एग्रीकल्चर का सेक्शन है, अगर आप अभी से प्रीलिम्स में अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो आपको प्रीलिम्स भी अच्छा होगा और मेन्स के लिए आपको टेंशन नहीं होगी कि जो एग्रीकल्चर का सेक्शन ज़्यादा पूछा जा रहा है उसको फिर हम कैसे टैकल करें। तो अभी से परीक्षावाणी में जो जो मेन मेन चीज़ें हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनको आपको तैयार करना है। इसके बाद बात आती है सेंसस की। सेंसस के लिए एक परीक्षावाणी की पतली सी किताब आती है, उसको आपको करना है, क्योंकि कुछ क्वेश्चन सेंसस में ऐसे होते हैं जो थोड़ा सा आप कह लो कि इनडेप्थ होते हैं। कुछ कुछ तो बहुत बेसिक होंगे कि जो नगर की जनसंख्या है, ये है, वो है, उसमें मेल फीमेल का जो एक रेशियो है, उस टाइप की चीज़ें, तो वो सब तो आपको सामने सामने किसी भी पंद्रह पन्ने के नोट्स में भी मिल जाएंगी। लेकिन एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन कई बार ऐसे होते हैं जो इनडेप्थ पूछ लिया होता है, किसी सोशियोलॉजिस्ट के बारे में पूछ लिया होगा जिसने कोई थ्योरी दी होगी सेंसस से रिलेटेड, अर्बनाइजेशन से रिलेटेड, कोई कर्व वर्व होगा, तो वो सब आपको ऐसे नॉर्मल नहीं मिलेगा, लेकिन वो उस पतली वाली किताब में आपको मिल जाता है। तो वो भी पतली सी है तो आप उसको आराम से कवर भी कर सकते हो, तीन महीने का ऑलमोस्ट आपके पास टाइम है और आप बार बार उसको रिवाइज भी कर सकते हो। ले लोगे तो सेफ रहोगे, इसलिए उसको आपको अपने पास रखना है, जब जरूरत पड़े तो उसमें से निकाल के पढ़ लिया। उसके बाद में बात आती है कि फिजिक्स की। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इसके लिए सबसे पहले आपको दो काम करने हैं कि जो घटना चक्र और ल्यूसेंट है, बस इतना करिए। घटना चक्र तो करना ही करना है, उसमें तो कोई if but है ही नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों के लिए। और घटना चक्र के साथ में कुछ कुछ चीज़ें जो पर्टिकुलर पूछता है, जैसे जो जो चैप्टर जिनसे पूछा जा रहा है वो आपको ल्यूसेंट से देख लेना है, चाहे फिजिक्स की बात हो, चाहे केमिस्ट्री की बात हो, चाहे बायोलॉजी की बात हो। इसके बाहर से आपको कुछ भी नहीं करना है। इतना अगर आपने कर लिया तो चाहे फिजिक्स के सात आठ क्वेश्चन हो या केमिस्ट्री के एक दो क्वेश्चन हो या बायोलॉजी के चार पाँच क्वेश्चन या दो क्वेश्चन जितने भी आए हों, आपके सारे टैकल हो जाएंगे। इसके बाहर से कुछ नहीं करना। बाकी जो आप टेस्ट सीरीज लगाते रहोगे वो आपका हफ्ते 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 जब भी आपका सेक्शन आएगा तो उसमें कुछ कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तो वो सोर्स से अगर आपने पढ़ा हुआ है, मतलब जो चीज़ टेस्ट सीरीज में पूछी जा रही है वो अगर आपने पहले से पढ़ रखी है तब तो ठीक है, नहीं पढ़ रखी है तो वहीं के वहीं टेस्ट में जो उसका सोल्यूशन दिया है उससे तैयार कर लीजिएगा। और जो आपका शेड्यूल बनाया जाएगा वो इस तरह से बनाया जाएगा कि हर संडे या हर दो वीक में आपका टेस्ट का एक शेड्यूल रहेगा, तो वो आपको टेस्ट देना रहेगा। इसलिए आपके पास जो भी पुराने टेस्ट हैं उसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा, नए अगर हो पाए तो आप नए ले लीजिएगा, लेकिन किसी ढंग की कोचिंग का ही टेस्ट लीजिएगा। ऐसा सड़क पर जो पचास तरीके के बिक रहे हैं जिनमें एक्चुअल में क्वालिटी नहीं है, जिसमें किसी तरीके की कोई आर एन डी नहीं की गई है, क्वेश्चंस का कोई लेवल नहीं है, अजीब से अटपटे से क्वेश्चंस हैं और आप उनको प्रैक्टिस कर रहे हो, उस प्रैक्टिस का कोई फायदा नहीं है। जिस टाइप के क्वेश्चंस आयोग पूछता है, जिन टॉपिक्स पर आयोग फोकस करता है, इनका जो पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग अगर आप लगाओगे टेस्ट तो आपको कहीं ना कहीं फायदा होगा। इसके बाद बात आती है कि मिडिवल हिस्ट्री की। मिडिवल हिस्ट्री के लिए भी आप सबसे पहले मॉडर्न हिस्ट्री पहले तैयार करिए। मॉडर्न हिस्ट्री के बाद में घटना चक्र लूसेंट आप मिडिवल हिस्ट्री से पढ़ लीजिए। तीन से चार क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन या मैक्सिमम अगर क्वेश्चन आएंगे मिडिवल हिस्ट्री से तो छह क्वेश्चन आएंगे। छह में से चार क्वेश्चन के आसपास ऐसे होंगे जो आपकी घटना चक्र और ल्यूसेंट से निकल जाएंगे। अगर आपने ढंग से पीवाईक्यू किया हुआ है ना तो छह में से चार क्वेश्चन आपके हर हालत में निकल जाएंगे, क्योंकि आपको ये पता होगा कि कहाँ पर आपको हिट करना है। तो जब ये पता होगा तो आप वही चीज़ पढ़ोगे जो एग्जाम में आ सकती है। आप पूरी मिडिवल हिस्ट्री लेकर के नहीं बैठोगे कि अगर एक कोई डायनेस्टी है, जैसे गुलाम डायनेस्टी है, तो गुलाम डायनेस्टी में सपोज अगर पंद्रह रूलर है तो आप पंद्रह के पंद्रह के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ोगे, आप सिर्फ जो दो तीन मेन मेन है उनके बारे में पढ़ोगे। इल्तुतमिश हो गया, कुतुबुद्दीन ऐबक हो गया, बलबन हो गया, या जो भी मतलब दो तीन हैं, तो ये आपको समझना पड़ेगा। तो ये अगर आपने कर रखा है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। इसलिए घटना चक्र ल्यूसेंट को आप पहले करिए, समय बचता है तो उसके बाद फिर आप किसी सोर्स के बारे में सोचिएगा, लेकिन पहले अभी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि चार क्वेश्चन के लिए आप पर्टिकुलर कोई एक सोर्स पढ़ें। दूसरी चीज़ ये भी है कि जो टेस्ट सीरीज आप दोगे उसमें आपको नए नए क्वेश्चंस देखने को मिलते रहेंगे, चाहे वो मिडिवल हिस्ट्री के हों चाहे वो एंशिएंट हिस्ट्री के हों। तो वहाँ से आपको अगर वो क्वेश्चन आपने पहले पढ़ा हुआ है टॉपिक तब तो ठीक है, आप रिवाइज कर लेंगे। नहीं किया हुआ है तो वहीं के वहीं जो नया क्वेश्चन आया वो आपने वहीं के वहीं तैयार कर लिया। तो इससे आपका एक जो एग्जाम तक जितने जितने टेस्ट आप दोगे तो आपका एक अच्छा खासा कंटेंट रिच होता रहेगा। इसके बाद में बात आती है एनवायरनमेंट साइंस की। घटना चक्र बेसिक है, इतना तो रट के आपको रखना ही रखना है। इसके अलावा हिंदी में अगर आपको करना है तो परीक्षावाणी या दृष्टि को एक बुक, इंग्लिश में बहुत सोर्सेज आते हैं तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि आपके पास कौन सा है या कौन सा आप ले सकते हो, मतलब जिसकी आपको लैंग्वेज ठीक लगे। जैसे शंकर आई भी आता है और भी टी एम एच के एक पब्लिकेशन है उसका भी आता है। तो आपको देखना है कि आप किसमें लैंग्वेज में किसमें आपको ईजी लग रहा है। नॉर्मली हिंदी हिंदी में वाणी या दृष्टि को एक बुक जो है इससे काम बन जाता है। और घटना चक्र तो रटी होनी चाहिए, मतलब वो इतना बेसिक है कि उतना आपको नहीं आता है तो फिर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जो हर कोई कर रहा है और आप नहीं कर पा रहे हो। जैसे पॉल्यूशन के ऊपर आ जाएंगे, जैसे इस बार भी एक मीनामाटा जो डिसीज है उसके ऊपर क्वेश्चन आया हुआ था। तो ये सब ऐसी चीज़ें कि आपको गलत नहीं करना है एनवायरनमेंट में। तो घटना चक्र तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है। इसके बाद बात आती है बायोलॉजी की। बायोलॉजी के लिए मैंने आपको पहले बता दिया था, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपका हो गया था, तो केमिस्ट्री भी आपका इसी में हो गया। इसके अलावा कुछ कुछ जो आपके स्टैटिक जी के क्वेश्चन आते हैं वो आपके लूसेंट से निकल जाएंगे, या फिर अरिहंत की एक मनोहर पांडे की किताब आती है उससे निकल जाएंगे। तो अगर आपके पास अरिहंत है तो आप उससे भी कर सकते हो, लूसेंट है तो लूसेंट से कर सकते हो। यही आपका पूरा एक जो मेन मेन जितने भी सारे सब्जेक्ट्स हैं सबका मैंने आपको सोर्स बता दिया है। अपने हिसाब से खूब सोच लेना, उसके बाद ही कोई सोर्स पर मतलब खरीदना उसको एंड फिर उस पर स्टिक करना। ऐसा नहीं करना कि फिर किसी दूसरे ने कोई स्ट्रेटजी बताई उसमें आपको कोई किताब बता दी आप देन वो ले गए। पहले से खूब अच्छे से विचार कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं जो मैंने बताया है वो आपको पढ़ने में कंफर्टेबल नहीं लग रहा है तो फिर आप अपने हिसाब से देखिएगा, कहीं और देख लीजिएगा, वहाँ से आप करिएगा, लेकिन सोर्सेज फिक्स रखिएगा। ये एकदम अटूट बात होनी चाहिए, अटल बात होनी चाहिए, इसमें आपको डगमगाना नहीं है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें आपको मैं टारगेट्स वगैरह जो हैं वो उनको एक बार समझा दूंगा, बता दूंगा, देन आपको फिर उनको डेली बेसिस पर करना होगा। कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताइएगा। इसके अगर आपको कोई डाउट्स हैं बुक लिस्ट से रिलेटेड, अगर कोई भी डाउट है तो यहीं कहीं कमेंट्स में पूछ लीजिएगा। पहला वीडियो अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, उसमें वेटेज वगैरह हर सब्जेक्ट का बताया हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग आपके शेड्यूल में चीज़ों को डाला जाएगा, सब्जेक्ट्स को डाला जाएगा। Thank you so much. अगर पहली बार आप ये मेरा वीडियो देख रहे हो, वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प हुई हो तो आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, चाहो तो आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हो। अनुज चतुर्वेदी यूपीपीएससी आप टेलीग्राम पर सर्च करोगे सबसे ऊपर आपको दिख जाएगा, मेरी फोटो लगी हुई है वहां पर, तो आप आसानी से पहचान जाओगे। Thank you so much.